सामालेकुम पकोड़े बाजी के इस मौसम में आप सबका स्वागर्थ और आपकी भरपूर फरमाईश पे हमने एक्यू आई मिटर आज साथ रखा है और 115 इस वक दिखा रहा है ये भी हेल्दी नहीं है हाँ लेकिन ये कि तीन दिन की बारिश से हम अब इनसानी एक्यू आई में आ गए है और आपके लिए गूड यूज यह है कि आज ना मुझे नाक साफ करना पड़ेगा ना इसके मूँ की तरफ देखके छींकना पड़ेगा आपनों को कितना अच्छा मैसों से हुगा लाज़त करते हैं मैं आई तो मैंने सिब आपते सारी का मैं का टिशू नाल रखी पाई पर चली मारी मैं तो बार बे नोट किया ना कि यह यही कर रहा था बस कि हाई मेरा नक तो मैंने यह देखा है कि बारिश के आप पर बहुत अच्छे हस्रात मुरत्ब हुए हैं मैंने आज नहीं आना था मज़ा बहुत नीदारी थी तो मैं नी ठांड लग रही थी कि मैं आपको बता नहीं सकती गाईज इस एंड बॉइज इस एंड गल्ज इस एंड गल्ज इस एंड आगी हो तो फुन कर लग यह पर एक ना खबरों से पहले मैं क्लारिफिकेशन भी कर देना चाहता हूं वह यह कि मैंने कल पकॉडबाजी मौसम में एक गाना गा के ट्विट किया उसके नीचे और यह पहले भी दफ़ा हो चुका है कि उसके नीचे पच्छेज आर लोग आते हैं और किते गड़ी मार देंगा यह आंखें बांधनी होती आंखें चुन्नी होती है यह अगरा पैनिफेक्टरिंग फॉल्ट के गाते हैं आंखें चुन्नी मतलब आप असीम अकरम कि अगर कोई पुरानी वीडियो निकाल के देखे ना तो वह जब भी कैच पकड़के यूँ एक हाथ से उपर फेंकते थे ना तो उनकी इस हाथ के सा आप इस बारे में खैर अब मैं आ गई हूं तो यह प्रोग्राम शुब कर जी आ जाए है अचा पहली ख़री है मेरे को बहुत बुरे हलाता है बहुत ठंड लग लग लिए पेरी ख़पर यह है के एफ-9 पार्क जो इसलामबाद में है आज मैं निखास है हम फर्स ताइम श वेक्सिनेशन सेंटर खुलावा था लेकिन लोर मिल्चल क्लास और लोर क्लास जो हम उसे बोर गहन आती है उन्होंना काया कि वेक्सिनेशन बंद करवा दिया है सेंटर कि इतनों पूर्टी लोग आते हैं बैकर फ्री पीसी सिटी को बनाया चाहिए यह अपने आपको उसमें यह लिखा होता है बहार कि मुलाजमों का और पालतू जान्वरों का अंदनारा मन है मतलब मुलाजम और जानुर एक लाइन में लिक्का होता है यहाल माफ करे लेकिन बस वही बात है कि आपनों को उनके इंसान ही निक पर रहे हो कि उनको को बिट के इंएक्शन मीन तो प्रूट पर चाहिए उस्वारी आप पुछी जाते हैं लोग बाइक वनों को गाली निकालते हैं यार ये फास्ट लेन में करें तेरी वह लेना है तो जा अच्छा वह उसको भी लें पता है कि उसकी वह ले लेकर लेकिन वह जो इसके अंदर वह ना कि वह यह तो है हर पुब्ली क्लें से निकालते जारे हैं विल्कुल उन्हें दिवा जा रहा है कि की बड़ी तफा स्टेटमें Tut आप घर निवार से लगाया जारे हैं बड़ागे कि वार से लगाया जारे हैं तो उसके बाहिस अमेचा मैं बढूट भूल गया है इतनी तनी कंफ्यूद हू कि ड्राइवर्स भी अंदर नहीं आ सकते हैं अच्छा देखें इसके इलावा एक चीज थोड़ दन पहले दोस्त डिसकास का रहे थे कि अगर आप हम लोगों के जो भी किच्छन होते हैं वो जिस तरह से डिजाइन होते हैं उस पे भी कभी खौर ने किया कि वो जितने उसमें जगे होती है न कि पैनल टाइप उसकी हाइट कभी आप देखें एक तो यह कि हुआ है कि बंदों के लिए तो होते ही नी क्युक히 वो बंदों के लिए नीचे है ठीक है, वो मैं खड़े होके उस पर काम करना ही गोश्क करना है, तो मेरी कमर में दर्फ निकलती ही, क्योंकि वो मेरे लिए नीचे है, एक तो आप लंबे भी बहुत हैं ऐसे ना, खेर, खवातियन के लिए वो इस तरह से उंची है, कि उन्होंने खड़े होके ही काम करना है, कुरसी लगा कि उस पर काम नहीं कर सकते हैं, अच्छा, अब फिर वही बात कि वो जो आपकी डुमेस्टिक हेल्प है, जिसने सबसे जादा टाइम गुजारना है किचन के अंदर, आपने उसको बारे में सोचा यह है कि एन्हों की लोड़े बैटन दी, हाँ, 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 ख अब जाए दिन दा खपया हूँ, मैंनु की कमा, नहीं दिल करता, बिल्कुल, अच्छा, यह जे इस्लामबाद का आपने वह जिकर कि ए न, बैगर फ्री करना है, जी, इमरान साम को को न निकालेगा, किसी ने सोचा इस बारे में, है, यह, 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 जिए है, कि ए वो गुए शक्स है, वो जए बहुना है, तो ऐस की वैसी ही बढ multim को ही ए तो वी जा है न, इसको जाहरा वो जाहरा हे, बSaarid तो खैर ये तो एक फैमिली थी जिस की मतला काफी उसके हल्प की उसको रिक्षा वगरा ले दिया और वो जो है ना अब खुद कमाता है अपने घरवलों को सपोर्ट करता है वो बना मतलब सेफिशेंट हो गया जिस फैमिली ने उसकी मदद की थी उनकी एक शादी थी तो उसन चाहिए उसने बुके खरीदा और वो अपने रिक्षे पे इसनाबा चल पड़ा वो बिचारा इसनाबा पहुंचा और उसको ना के पे उन्होंने का कि यहां पे रिक्षा नहीं आ सकता है वहां से बचारा और वह जह ने कि यह जो हमारी कानून साजी करने बैठे में है यह कोटे बनाई ही है जो ने इनसाफ देने गरीब को उस शहर में गरीब की एंट्री बंदे है अगर मैं अब आपने वहां पे केस पर करना तो आप लाउड ही नहीं है उस शहर को मैं आपने इस तरह से मॉडल बना दिया वे फिर तो सीजे रह ना कहनते हूं कि असलाबाद जै तीस साल से चोटे वाले जोमेब पैसे दे के कलवा सकते हैं जाएं और लीगल पैसे ब्राइबरी नहीं है उसके इंदर अच्छा गाइस हमारे पीम ने कहा है एक बहुत अची स्टेट्मेंट दी उन्होंने कहा कि सब को अपताई इंफलेशन है ये बिफ्त्री तरीका तु कि अच्छ कुछ है ही नहीं तो कंट्रोल कैसा है क्या कर रहा है आदी ऐसा चीज ही है कि जुनका ब्हान एना कि थीन महीन में मैं युम्पम कर दूँ आग तो एक तो यह कि वही नोटिस लेने वाली बाता गगी है मेरे फिल्में अप तीन महीन में छट फाड प्राइसे दूसरे यह है कि उनको जो उनके सपोर्टर्स है ना वो यह नहीं पूछते कि कैसे नहां वो कुछ भी कहते है नवे दिन में यू कट दूँगा लो करते हैं कि कैप्टन की शाउट आगी है कैसे क्या होगा वस उसने कह दिया ना पस हम कुछ बात भी आप करेंगे उसने भी तो यही कह दो सबको के इंफलेशन है ही नहीं खतम हो गई है तो मुझे यह बहुत यह अच्छी एक स्टेट्मेंट लगी है आइ तिंग सो चीजें अगर खराब मैंना तूनके बारे में ब तसल कर देना वह जो फवाज चादरी साब ने भी कहा है वो यह कि जी सो हजार पता नहीं एक लाग गाड़ी जो है वो मरी में घुसी है उससे आपको यह पता चलेगा और जो नर्ख है होटल्स के वो बढ़के ओ च्छत तुर गए ने और जो है इससे आपको यह पता लगा तो तो जो मतलब वह भी इंफलेशन को डिनाए ही कर रहे है कि कोई इंफलेशन नहीं है सबका लिविंग स्टैंडर्स बहुत हाई हो चुके में कोई परिशानी नहीं है वह भी आलमा सिम्रान वाली ही बात कर रहे हैं वह स्पर आपको इस पर सिफ एक ही चीज होती है कि यह सारी एक्स्पिनेशन देनी तब पड़ती है जब कहीं किसी की बेलने में बहां आई हो जब सब कुछ वाकरी ठीक चल रहा हो ना फिर आपको बोलने की जुरत नहीं पड़ती है ठीक है ओपोजिशन कह रही होगी ठीक है ठीक है ना मर्य में इतनी गाडियां गुजग कोई अनों को उस तरफ का लाका नजर नहीं आता है यह वही बात है कि अधर भी सुने है काफी अपर चली गई है जो तो बैस तो खेर आप आईस्ता इस्ताना मेरा भी यह ज़िए कि उस तरफ को मूव करना चाहिए क्योंकि यहां पर तो ग्लोबल वार्मिंग की चीजे बावलपूर की जगह को तो एक्सप्रोर करना चाहिए मैं मां की पिदाइश हूं मतलिए बावलपूर का सबसे बड़ा तोपा इतर आगी बहता है जो नवबे दिन की कैम्पेर्ण पर गीची कि उसको सूपा अपना या जाए लेकर बड़ी गर्मी दूर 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 एक्स अगर आप मुलतार में तो प्लीज जाके माँ पिखाईएगा आज कर में जो जर्नल हर तना की जो इना इफ्तिताई तकारीब काफी ज्यादा नहीं होती जारी मैंसे फीता कटनन्द सारे अनुशॉक है ने जी देखे ना बाद बड़ी सीजी सी है हाउसिंग सुसाइटीज में यही तो लैंडमार्क होते हैं जिस पे प्राइसे उपर जाती है पूट कोर्स तो जब भी कोई चीज खुलेगी उसके बाद प्राइस उपर जाएगी और दूसरा असर पते है बुन्यादी तोर पे होता के है रियल स्टेट में लोग समझते हैं कि बहुत पैसे हैं पैस तो देखो मैंने पैसे कमा लिए नहीं तुमने पैसे नहीं कमाए उसकी वज़ए है कि तीस साल पहले डॉलर जितने का था और अब डॉलर जितने का है तुम्हारे पैसे वहीं के वहीं हैं तुमने पैसे नहीं कमाए पैसे कमात्या है रियल स्टेट में वो आदमी जिसके प प्राइस उपर गई उसने प्लॉट निकाल दिया मेड़क को एक बाक आउट उसके तो है वह जाना कि 30 साल रखे 25 साल रखे प्लॉट अब इतने का है तो वह तो डॉलर डिनॉमिनेशन में आप उटर में देखे तो वह तो प्लॉट वहीं का वहीं ख़ड़ा है जिपने इंसा सब्सक्राइब करते हैं जिए आइटी का दौर इंफोर्मेशन के पैसे हैं जिए प्लॉट आपके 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 इंफोर्मेशन है तो मैं चीक है निया फेस कहां बनने लगए जिए जिए जिदर बन रहा है मुझे बताएं मैं भी वाज आके खरीदूं अच्छे यह सारे सब्सक्राइब करते हैं उसमें मैं यह सेंट्रल बिस्निस डिस्ट्रिक्ट जिद्धी सडग जेडी है उधर से इक गाड़ी का पी गुजनना ना कभी अजाब हो जाते हैं गटर सारे बाइं निकले हैं ठीक है उसमें थापर जड़ करते हैं न आप पांचते हो ठीक है और म बन रहे हैं उसे बिस इस डिस्ट्रिक की पार्किंग और वह सब कुछ मैंच करने के लिए अंडर्ग्राउंड जो है वह मैं आपको पर बिप्ता चुकिए पार्किंग भी बार्रिया बेस्मेंट में दो फ्लोर दो फ्लोर सोर उसे वह में बोलीवर्ट और सारा कुछ भी उ तो है ना मॉडल टाउन भी जो लोग तो जोहर टाउन वगरा से आते हैं उनके लिए ठीक है जिसने कहीं और से मॉडल टाउन आने उसकी जिन्देगी भी खत्म है ना गार्डन टाउन खत्म फैसल टाउन खत्म ये लंबा ही चकर अचा फिर वही बात के वो थोड़ा से वही जो तो तो उत्य सड़क बनी होगे वही वही जो अली मलेक वगरा से पूछा ना तो वह कहते हैं यह सब्सक्राइब को पैसे देड़ों वह मजदूर जा कि क्रियाने की दुकान से डबरोटी खरीदेगा वह पर एक्सटा फरीज फ्रीजर लेकर आएगा वह नीचे से यूगर के ओपर जाता है तो वह सब कुछ ती यह बेतरी मुल्क के लिए जो है ना वह होता है कि सारे कमाएंगे जाले करो सारे मुझ पाई जाओ बस बाकी सब का सत्या नास हो जाए और बाइधे मेन बुलिवर्ट पर उन्होंने स्मार्ट ट्रीज भी लगाने थे हूनों हो नो स्मार्ट टीज कितर जानगे और कितना कुछ कटेगा यह भी मेरे को मालूम नहीं है अच्छा गाइस नेक्स जो है वो मुझे आप लगों से पूछना थे कि अगर आप रेंट पर किसी को चड़ाते हैं या आप खुद रेंट पर हैं तो क्या पुलीस के साथ आप अपने करायदार को तो यह चीज तो अरड़ी एक्जिस्ट करे थी तो दुबारा कि क्या हुआ है अप पुलीस को जाके इन्फॉर्म करोगे कि अब इस घर में मैं इनी क्रायदार रहता है उसकी वज़ा यह है कि वह अगर पुलीस को नहीं पता और उस घर में को गयर कानू होती है तो वह तो जाकर माली को पकड़ेंगे तो यह तो चाल रहा है बड़े हरसे से यह रियनफॉर्स करने ही कोशिश कर रहे हैं क्योंकि यहां पर बहुत सारे लोग एर्बेंबी कर रहे हैं आप हर दवात नहीं जाकर बताते कि तीन दिन के रिए मिर पस विलाना आ रहा है यह किराय पर कई लोगों ने करके एर्बेंबी किया है उसमें अच्छा है इस पर वैसे इनका काफी वो है इंटेलिजनस नेटवर्क अच्छा है सरकार का कि मेरे भी कुछ दोस्त करते हैं तो इससे पहले कि वह इंफॉर्म करें उनको फोन खुद आ जाता है है हां इंट अच्छा करता है ना किसी का फोन आता है तो इसमें बिल्कुल स्थियॉर्टी सेफटी वला मामला भी हो सकता है यह बहुत है डूसरी तरफ आए यह जो है यह कर सकते हैं कि लोंकी जिंदेगी थोड़ी सी खराब की जाए इस तरह करके अच्छा हाँ सही है है नहीं उसले हा सब्सक्राइब करते हैं कि यह एक शरीफ जो है सिटिजनल लाहुर के एंवे गाइस नेक्स खापर यह है कि अर्म बालिक ने नस्वार पर पबंदी लगाती है अगर आप नस्वार कंस्यूम करते हैं तो आप उसको लेकर ट्रेवल नहीं कर सकते हैं यह भी जून बन चुका है बंदा किते हैं मरें अली सारा कुछ बैंड होई जा रहे हैं इससे ना मुझे दो तीन चीज़े याद रहती हैं साथियर आप प्रोग्रेसिव होना चाह रहा है उत्थे कॉंसर्ट होने परने ते मसला का लूना स्वार दे ना आले तो एक टीज़े कि हम शाहिदा अफ्रीजी साब से अफ्सोस करें यह वो कहेंगे आपने racist remark दिया है ethnic remark दिया है कराची कुछ हर से पहले हमने गुटका मावा बैन कर दी है मावा क्या होता है मावा थंडिए चामा यह हुआ है मावा क्या होता है कहां से मिलता है इस पर ना इन दोस्तरा था मतलब अलम्दुल्ला है आता है अल्ला इसको दबेजन देगी ते नहीं भी मुला कहात का वो तो यह जांगे है मारा ने लाट तो है मैं तुम से मिलता नहीं तुम मेरे लिए मार चुके हो उसके ना कलर बताने कर दो अफ ब्रावन कियां है खाना है क अफ ब्रावन किया होता है। हलका नसभारी कर दो भी लेजंडरी जुम्ला था है खड़े भी एना बात चाते बेगे हैं कि आज भरीक मूतरी है तुस्ती नांकलों के कर देता हो उसमें कोई और बात है अजी जी वो ओफर जूर करता था हमने कभी अवेल नी की ओफर करके तो देख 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 अली उदर पेचे ना नडाले पड़ जाते अच्छा जी तो हमें बड़ा अफसुर बात का मिल तो ऐसी हाथ तरह के बहुत मसला होता है जारे है अली कोई इतना पैसा घज करके चरसें लोग लेते हैं चुरस और अधर स्टाफ तो पता नहीं साथियर्ब क्या कर रहा है जो खाने वाला टॉबैको है वो स्मोक करने वाले टॉबैको से जादा नशे करते हैं तो फिर आप सरकारी इस्पिताल में आकर इलाज नहीं करवा सकते यह बिल्कुल वैसी है जिस तरह अमरीका और में जब आप इंशोरंस लेते हो तो स्मोकर्स और की इंशोरंस तो बहुत मेंगी होती है और अगर आपने बताया नहीं आपने करता और आप असल में करते हो तो जब आपका क्लेम जाता है न वो आपकी एक्चुली फेस्बुक सिर्सवीरे निकाल निकाल के देखते हैं कि कहीं आप सिग्रेट पकड़ कितरी कड़े है कई लोगों की इन्षोरंस जिनाय हुए वहाला कि एक्चुली ऑन्यग्य। नहीं पीते थे लेकिन वो कहीं ऐसे ही एक तस्वीर में उन्हें दोस के साफिकरेट पकड़े होगे और तो तो पीना है, यह की पुक्वास होई, मतर बंदा मर भी ही सकता है, आपर चोई से, वैसे तो guys, COVID का इतना बुरा हाल है, अली बस दुआ करो ज्यादा ना पहले मननना फिर हमें मां हुजारी अटाफ करना, मुझे फिर अपनी पढ़ जानी है, ने ने अभी अभी पैसे आने करते हैं, शुरू का एड भी स्कित निहीं करते हैं, क्योंकि इसी दरने यूट्यूब के एक सीन है, यूट्यूब में नकोई भी क्लेम नहीं कर सकता है कि मेरे इतने व्यूस पे इतने पैसे आइसे आएगे, अगर तो आप जो ऐडता है, उस पर क्लिक कर देते हो तो तो प तो में मौट पेटी हूं जी अपने शों पर जो पर आप मार में नी वेखनी है अब यह आज एक नया राज फुलेगा कि मेरा तो दिल इतना कू ब्रोकन है कि हर दफाए इसको वर्टसेप पर बताना पड़ता है कि यह एपिसोड आगया है क्योंकि इसने मेरे ही चैनल सब्सक्राइब नहीं किया मैंने बहल आइकोन को हाथ लगा रहा है अली आव जायना नोटिफिकेशन अगर मेरे किसी इंपोर्टन चीफकात मैं तब भी नहीं चैक करती बस नहीं चैक किया जाता लेजी कोई बात में मैं आज सब्सक्राइब करूंगा आप रोना नहीं है आपने रोना नहीं है ठीक है गाइस अच्छ अर यह जो कुछ मैं ब अली ने दे भी देनी है यह पकी बात है अच्छ गाइस पिछले दुनों बहुत बड़ा डिस्कोर्स हुआ इस पर दीएज क्यों डॉक्तिया नहीं हो रही जो कि एक में टॉपिक रहा है पीसल में अनॉंसमेंट हुई है कि पीसल की हर टीम के अंदर जो डॉक्तर्स है वो सब्सक्राइब के साथ हार किया जाएंगे सर्गी यह तो ब्रें ड्रेंग का यह इतनी फिट बेस बन रही है इस मुल्क के अंदर कि सार्टार्ड बंदे आनु जॉपा ठीक है ना सर्विंग ने फूट को खोला अब आन्मी के डॉक्तर से एनो ना फाट के लाग के लागे मैं वैसे भी मुझे इसी तरह भी ब्रेक मेलेगी जिंदगी में मैं तब बाकी डॉक्टर्स मार गए है अब रही ठीक है नहीं कोई ठीक नहीं है चुपका जो तो तो बस ठीक है बाकी जो है ना बस मेरी टीम से ना सिर्फ यह एक्सपेक्टेशन है कि वो बिलकुल जिस तर मिस्वा की टीम ने जीतने के बाद डंड कटने शुरू कर दीक है वो ना करें बाकी थीक है ओके काई तो एक बुरी ख़बर यह है कि टेक्स्टाइल में मसा मसा हमें एक्सपोर्ट में थोड़ा सा पॉजिटिव ट्रेंड पिश्री दिनों नजर थे एस पर द नंबर इन र उसमें फिर वह लिवाद के हकूमत का सिवाए इसके कि इनुने चलाया रखा काम इसके लावा कूमत का तो कमाली था चाइना के अधना के अधर बीजिए अब लेकिन वजाहर गैस की वज़ए से एक वो प्रॉबलम हो गया है गैस की वज़ए सिर्फ यह प्रॉबलम नहीं ह तो वह क्राइस चाल तो रहा है बट रहा है वह अच्छी ख़बर नहीं आती यार क्या अजाब है दूसरे ही है कि हो सब्सक्राइटर यह भी वितराजात है कि तुम लोग बढ़ हाँ चड़ा के पेश कर दें हां चाहरा थिकामे आपने सही मुस्पत रिपोर्टिंग कर ले अगर आपने बार बार यही कहना है कि 92 का वरक अप हम लोग चीखते थे और इतने अरसे में अपना हॉस्पितार मना दिया तो यह नहीं पताया अगरे प्लीज यह कोई पॉस्टिटिव ख़पर नहीं है अच्छा गाइस तो इस पे मैंने तो नोटनी कहते है इसने मुझे स कि अवास की जो आडियो कॉल रिलीस हुई लीख हो गई रिलीस नहीं होई परवेज शीर के साथ मेहवे गुफ्तगू थी एक प्राइवेट कॉनरसेशन के अंदर और उस पे वो परवेज शीर का गुसा चड़ गया और रिपोर्ट कार्ट हमारे हाग में बात नहीं करता क् वहाँ पर वाँ पर वाँ पर वाँ पर अपने नौलिज के लिए ताकि मुझे यहां पर क्या बुलाता तो वह ना लीक हो गई फिर मर्यम नमा जांगा मैं पच्छांगी आई की गल हुई तो गुसा किस बात पर चड़ा है सारो को कि उन्हों नहीं ये लवस इस्तमाल किया हां सारो के गलाव गुस्सा है साफियों को खास तर पर और ये एक चैनल ने ये कौल चला दी उसके बाद फिर उनको मना किया का कि हमा पूल नहीं को अजला सकते कि कौर्ट थेलासा कि किसी की निजी कौल नहीं चला सकते हैं तो इसकी वज़ाए ये कि ये तो शुगल ही लं कि यहां पर तो हर सहाफी हर स्यासदान हर और और लोग ने तो नाम ही रखे होती लोग असलाम करें तो कॉले चाल को ने ना इधर मैं कहते हूं कोई कॉंटेंट मिले सारों को पूरे अप्ने का सो गाइस इस वीक का बस यहीं तक था अगर एपिसोड चोटी हो तो हमें माफ कर दें ठंड बड़ी लग रही अला की कसम में ना बस मेरा पकान भी बांदो गया बैठे वे यह होता होता है तो सर्दियों में अगर हमसे जादा ना बोला जाए तो प्लीज माफ कर दीजेगा और एपिसोड जरूर देखिए गा और मुझे बताईएगा कि रेंट पे चब चड़ाते हैं तो प्लीस में रिजिस्टर कराते हैं कि नहीं कराते हैं पो जरूरी इंफरमेशन है okay guys see you next time bye bye